हेलो डियर लर्नर्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। आज का जो वीडियो अगेन हुआ है क्लास ट्वेल्थ की Accountancy का Admission of a Partner का एक क्वेश्चन जो है हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपसे समझ सकते हैं कि ये कैसे सॉल्व हो रहा है एंड अकॉर्डिंगली आप प्रैक्टिस करके और भी इस टाइप के क्वेश्चंस कर सकते हैं। वैसे तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये, एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल वाला क्वेश्चन नहीं है। बोर्ड में ज़्यादातर एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल ही पूछा जाता है, बट क्योंकि हम एक टाइप का रिविजन सीरीज़ के तहत चल रहे हैं जहाँ पर हम बात करने वाले हैं उन बच्चों की जिन्होंने प्रैक्टिस नहीं करी या जिनको बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं हैं, तो आप इन वीडियोस के थ्रू अपने कॉन्सेप्ट्स बहुत हद तक क्लियर कर सकते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं कहना चाहूँगा, अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन की कि आखिर ये क्वेश्चन क्या है, क्या रहा है। Admission of a Partner का क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है कि Karan and Amit were partner sharing profit and losses in the ratio three two. तो करण अमित जो है पार्टनर है, थ्री टू उनका रेशियो है प्रॉफिट शेयरिंग। फर्स्ट अप्रैल 2022 को कृतिका को एडमिट किया जाता है वन फिफ्थ शेयर के लिए। बैलेंस शीट जो है करण एंड अमित की थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 को, यानी जिस दिन कृतिका का एडमिशन हो रहा है उस दिन की बैलेंस शीट आपको यहाँ पे दी गई है। नीचे कुछ ट्रांजेक्शन्स हैं। तो सबसे पहली चीज़, जब भी ऐसा क्वेश्चन हो तो पहली सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो ये है कि आपको क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है। बहुत बार क्या होता है, जो मिस्टेक होती है वो ये कि बच्चे क्या करते हैं, पढ़ते ही नहीं है, वो उसको स्किप कर देते हैं, नीचे आ जाते हैं और सीधे एडजस्टमेंट्स करने लग जाते हैं। और कहीं ना कहीं कई बार क्या होता है, पॉइंट यहाँ पे दिए होते हैं जिसकी वजह से क्वेश्चन जो है वो गलत सॉल्व हो जाता है। तो ये गलती आपको नहीं करनी है, क्वेश्चन आपको स्टार्टिंग से पूरा पढ़ना है। अब बात कर लेते हैं इसके अंदर के डेटा की। तो भाई लाइबिलिटीज़ में हमें पता है कि ये जो कैपिटल अकाउंट होते हैं, यानी जो कैपिटल दी होती है तो सीधे सीधे आपकी कैपिटल अकाउंट में जाएगी, इसका बाकी कहीं और लेना देना नहीं है। एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता तो ये भी एज सच कहीं नहीं आएगा। वर्कर्स कॉम्पनसेशन के साथ कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं, ये डिस्ट्रीब्यूट भी होता है, कई बार रिवोल्यूशन के अंदर भी दिखता है। वो सारी चीज़ें ऑलरेडी डिटेल्ड फॉर्म में वीडियो के तरीके से मैंने अपलोड करी है इस चैनल पे, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसको देखकर वहाँ से कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं। Then sundry creditors, again liability से रिलेटेड कोई ट्रांजैक्शन होगा तभी हम करेंगे, अदरवाइज हम इसको नहीं छेड़ेंगे। इस साइड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी प्लांट, मशीन, फर्नीचर, ये जो एसेट्स हैं इनसे रिलेटेड अगर कोई एडजस्टमेंट दी गई है तभी आप इनको चेंज करेंगे, अदरवाइज आप इसका कुछ भी नहीं करेंगे, एज it is उसको नई बैलेंस शीट में लिखेंगे। बट अगर बात करें इसकी, that is profit and loss account, तो अगर आपको किसी क्वेश्चन में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दिया है या फिर इसके साथ डेबिट बैलेंस लिखा है तो it means कि एक टाइप का लॉस है।
और ये डिस्ट्रीब्यूट होगा पार्टनर्स में, पार्टनर्स की कैपिटल अकाउंट की टू साइड में, ठीक है। इसको आप टू साइड में ले जाएंगे पार्टनर्स कैपिटल की। तो ये अभी हम सॉल्व करेंगे तब हम इसे देखते हैं। Debtors and cash in hand, cash in hand के लिए तो ऑब्वियसली अलग से आपका कैश अकाउंट बनता है तो वहाँ पे जाएगा एज सच, इसके अलावा कहीं और ये नहीं दिखेगा। डेटर्स के साथ जनरली प्रोविजन की बात करी जाती है और प्रोविजन यहाँ पे भी दिया हुआ है, तो इस तरीके से आप इसको रिकॉर्ड करेंगे। अब बात कर लेते हैं कि क्वेश्चन में करना क्या है, कंडीशंस क्या है। तो पहला पॉइंट कहता है कि कृतिका जो है वो अपने साथ ट्वेंटी थाउजेंड जो है कैपिटल लेके आएगी एंड फाइव थाउजेंड लेके आएगी as share of premium for goodwill. जिनको प्रीमियम ऑफ गुडविल के बारे में नहीं पता, अगेन वो इस चैनल की Accountancy वाली प्लेलिस्ट में गुडविल को देख सकते हैं, समझ सकते हैं उस वीडियो को कि आखिर फैक्टर अफेक्टिंग गुडविल क्या है, different methods of valuation of goodwill क्या है। फिर भी अगर आपको समझ में नहीं आया तो कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, मैं आपके लिए एक लेटेस्ट वीडियो बनाऊंगा related to this topic. Then second point आपसे कहता है provision for bad and doubtful debts to be created at five percent. अच्छा, अगर हम पहले वाले पॉइंट की बात करें जहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड कैपिटल लाने की बात है एंड फाइव थाउजेंड गुडविल लाने की बात है, तो यहाँ पे ध्यान रहे कि ये ट्रांजैक्शन रिवैल्यूएशन के अंदर नहीं आता है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन जब स्टार्ट होंगे तो जनरली आपसे सबसे पहली चीज़ बोली जाएगी रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाने के लिए। आप देख भी सकते हैं कि यहाँ पे लास्ट में लिखा भी है। अब सी पॉइंट की अगर हम बात करें, there was a liability of six thousand for workers compensation fund, तो इसकी अभी बात करते हैं आगे, और एक अनरिकॉर्डेड फर्नीचर की बात यहाँ पे करी गई है। तो अब इसको साइमल्टेनियसली हम सॉल्व कैसे करेंगे, तो पहली चीज़ हमें क्या करना पड़ेगा, एक फॉर्मेट बना लेना चाहिए रिवैल्यूएशन अकाउंट का। तो यहाँ पर रिवैल्यूएशन के लिए करना क्या है, वैसे बोर्ड एग्जाम की जो कॉपीज़ आपको मिलेंगी वहाँ पे ऑलरेडी बाय डिफ़ॉल्ट लेजर जो है वो बने होंगे, आपको सिर्फ उसमें डेटा एंटर करना है। तो यहाँ पे हो गया आपका पर्टिकुलर्स, ये हो गया आपका amount, again particulars and then again यहाँ पे amount. As usual this is the debit side and this one is the credit side. तो ये आपकी डेबिट साइड है, ये आपकी क्रेडिट साइड है। अब बात कर लेते हैं ट्रांजैक्शन की स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहली चीज़, क्वेश्चन में आपको बोला गया था Kritika will bring twenty thousand for her capital and five thousand for premium for goodwill. तो भाई ये ट्रांजैक्शन जो कैपिटल और गुडविल की प्रीमियम वाला है, ये ट्रांजैक्शन रिवैल्यूएशन के अंदर नहीं आता। हमने लास्ट वीडियो में जब रिवैल्यूएशन की बात करी थी, मैंने बताया था कि it is related with reassessment of liabilities and revaluation of asset, यानी आप सिर्फ एसेट्स और लाइबिलिटीज़ को वहाँ पे लेते हैं। फिलहाल कैपिटल लाना और प्रीमियम फॉर गुडविल लेके आना इज अ डिफरेंट सिनेरियो, तो ये यहाँ रिकॉर्ड नहीं होगा, ये कैपिटल अकाउंट के अंदर रिकॉर्ड होगा। अब बात करते हैं प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट्स की, which is to be created at the rate five percent. अब बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, वो कहते हैं कि प्रोविजन बनाना है किस पे बनाना है। तो भाई प्रोविजन अगर डाउटफुल डेब्ट्स पे बनेगा तो वो हमेशा डेटर्स पे ही बनता है, ये ध्यान रहे। तो डेटर्स आपके कितने हैं यहाँ पे, नाइन थाउजेंड है।
आपको करना क्या है, 9000 का 5% कैलकुलेट कर लेना है। तो अगर आप इसका 5% कैलकुलेट करते हैं तो फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, यानी 450 ये निकल के आता है। अब ये जो प्रोविजंस होते हैं ये सारे के सारे प्रोविजन क्या होंगी, लाइबिलिटीज़ होती हैं। तो यानी लाइबिलिटी बढ़ रही है। और हमने लास्ट टाइम जब बात करी थी रिवैल्यूएशन की तो मैंने बताया था कि अगर लाइबिलिटीज़ बढ़ती हैं तो इस साइड रिकॉर्ड होंगी। एज सच आप एक चीज़ और देख सकते हैं, क्वेश्चन में कहीं पर भी प्रोविजन पहले से नहीं था। अच्छा, बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए प्रोविजन कई बार यहाँ लिखा होता है। जनरली आपने जितने भी क्वेश्चन सॉल्व करे होंगे अब तक, रेयरली आपको कहीं पे प्रोविजन यहाँ मिला होगा बैड एंड डाउटफुल डेब्ट्स का। तो बच्चे बहुत बार कंफ्यूज होते हैं। तो अब बच्चों आपको कंफ्यूज नहीं होना, आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब भी प्रोविजन की बात आएगी आप प्रोविजन क्रिएट करिए, लेकिन आप साइड बाय साइड यहाँ पे लाइबिलिटी साइड में भी चेक करिएगा कि क्या प्रोविजन वहाँ पर है। अगर प्रोविजन वहाँ पर है तो अगेन आपको डिफरेंस लेना पड़ेगा, नहीं है जैसे इस केस में ना तो इस साइड है ना उस साइड है, तो जो 450 आया है पूरे इसी अमाउंट से लाइबिलिटी आपकी इंक्रीज हो रही है। तो आप क्या करेंगे, आप आएंगे टू साइड में और यहाँ लिखेंगे to provision for bad and doubtful debts account, ठीक है। एंड 450 जो आपका अमाउंट है वो आप यहाँ पे लिख देंगे। चलते हैं नेक्स्ट ट्रांजैक्शन में। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन में बोला गया है कि there was a liability of 6000 for workers compensation reserve या फंड। तो यहाँ पर क्या होता है, जो डब्ल्यू सी आर है आप देख सकते हैं ये एक टाइप का कॉम्पनसेशन है जो वर्कर को आपको पे करना है। अब इस पे लाइबिलिटी है 6000 की, वर्कर्स कॉम्पनसेशन फंड के अंदर है 16,000 रुपीज़, तो हम आराम से 6,000 रुपीज़ पे कर सकते हैं। सो इस केस में होगा क्या, एंट्री बनेगी workers compensation reserve account debit to provision for claim against W C R, यानी कि ये 6,000 रुपीज़ वहाँ से गायब हो जाएंगे, सीधे क्लेम में चले जाएंगे। अब बात आती है बचे हुए 10,000 रुपीज़ की। तो जो 10,000 बचेगा ये पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट होगा, ठीक है। तो यानी क्लेम है 6 का, आपके पास बैलेंस 16 का है, आप आसानी से पे कर सकते हैं, तो रिवैल्यूएशन को बीच में लाने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। रिवैल्यूएशन तभी आता अगर बाई चांस ये क्लेम ज़्यादा होता। मान लेते हैं कि ये क्लेम जो होता, लाइबिलिटी जो होती 20,000 की होती, तो हमारे पास रुपए जो डब्ल्यू सी आर के अंदर है वो तो सिर्फ 16 है। तो ऐसी सिचुएशन में जो 4,000 का लॉस होता उससे रिवैल्यूएशन डेबिट होता। आगे चलते हैं, लिखा है कि एक अनरिकॉर्डेड फर्नीचर था 5,000 का। अनरिकॉर्डेड फर्नीचर 5,000 का होने का मतलब ये है कि फर्नीचर जो है वो बढ़ रहा है, इंक्रीज़ हो रहा है, और जब कोई एसेट इंक्रीज़ होगी तो वो यहाँ पे रिकॉर्ड होगी, that will be on by side. तो बाय लिखेंगे हम फर्नीचर।
बाय फर्नीचर अकाउंट। कितना अमाउंट देख सकते हैं, बोला गया है फाइव थाउजेंड। सो इट मीन्स कि फाइव थाउजेंड रुपीज़ से आपका फर्नीचर जो है वो अब इंक्रीज़ हो रहा है, तो ये फाइव थाउजेंड भी यहाँ पे रिकॉर्ड हो गया। इसके अलावा एज सच कुछ और जो है वो रिवैल्यूएशन के अंदर रिकॉर्ड नहीं होगा। तो आप क्या कर सकते हैं, अब आप इसे कर सकते हैं बैलेंस। तो इस केस में आप क्या करेंगे, अकाउंट बैलेंस करते टाइम अगेन जो साइड ज़्यादा होती है वो लिखी जाती है, तो यहाँ पे फाइव थाउजेंड है तो it will be five thousand which will be written over here, five thousand यहाँ पे। देन माइनस करेंगे आप फोर फिफ्टी इसमें से, तो फाइव थाउजेंड में से फोर गया, फोर्टी सिक्स हंड्रेड बचता, ये बचेगा फोर्टी फाइव फिफ्टी, ठीक है। और अब क्योंकि ये इस साइड आ रहा है तो it will be to profit transfer to, तो it will be to profit transferred to, और ये किसमें डिस्ट्रीब्यूट होता है, ये होता है ओल्ड रेशो में। तो ओल्ड रेशो जो था वो था आपका three ratio two, and partner है Karan and Amit, तो it will be Karan and then Amit. So ये आएगा आपका डिवाइड करके that is two seven three zero. And similar way में अगर हम इसकी बात करें तो it will be one eight two zero. अब ये तो हो गई बात आपके रिवैल्यूएशन की। अब बात आती है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट की। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट जब बनेगा तो तीनों का बनेगा, यानी इंक्लूडिंग जो न्यू पार्टनर है उसको भी, क्योंकि यहाँ पर आप गुडविल के ट्रांजैक्शंस दिखाएंगे प्लस सेटलमेंट करेंगे जो भी पुरानी आ, इनकी लॉसेज हैं या फिर अभी जो रिवैल्यूएशन करके लॉसेज या प्रॉफिट्स हुए हैं उनको, ठीक है। तो अब सीक्वेंस देख लेते हैं, ऑर्डर देख लेते हैं, करण, अमित, कृतिका। तो ये है आपका करण। अगेन सेम चीज़ है, that is particulars, this is the debit side as usual and this one is the credit side. सबसे पहली चीज़ जो आप करते हैं वो क्या करनी होती है आपको, आप कैपिटल बैलेंसेस यहाँ पे लेके आते हैं। तो आप यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, और ये बैलेंस ब्रॉट डाउन कहाँ से आएगा, because this is a capital account, ठीक है। ये है आपका पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में जो बैलेंस आएगा वो कैपिटल का होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे आएंगे, इसकी बैलेंस शीट को देखेंगे, यहाँ पे वैल्यू दी है आपको, देखिए फोर्टी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। तो ये आप लिख देंगे करण और अमित के में, that is forty thousand and twenty thousand. Kritika की अगर बात करें तो कृतिका नई पार्टनर है, वो अभी अभी एंटर हुई है पार्टनरशिप में। यहाँ लिखा है कि वो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ कैपिटल लेके आ रही है, तो इसकी एंट्री जो होगी वो होगी बाय बैंक या फिर आप कैश के थ्रू। तो देख लेते हैं बैलेंस शीट में कैश इन हैंड दिया है तो हम भी इसको कैश के थ्रू कर लेते हैं। तो it will be by cash account. कितने रुपए लाने हैं इसको, ट्वेंटी लेके आइए ये, तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पे आ जाएंगे एज अ कैपिटल। अब ध्यान ये रहे कि बहुत सारे बच्चे गड़बड़ी यहाँ पे करते हैं कि वो क्या करते हैं, बैलेंस बीडी में इसकी कैपिटल लिख देते हैं और कुछ को बैलेंस बीडी पता ही नहीं होता यहाँ लिखना क्या है। तो भाई कैपिटल अकाउंट बनाएंगे तो कैपिटल अकाउंट का बैलेंस ब्रॉट डाउन होगा, ऐसे ही अगर कैश अकाउंट बनाएंगे तो कैश अकाउंट का बैलेंस ब्रॉट डाउन होगा। सिमिलर वे में अगर कोई और अकाउंट बनाएंगे तो जो बैलेंस बीडी होगा उससे रिलेटेड होगा। और ध्यान ये भी रखना है कि जो लाइबिलिटी वाले आइटम होते हैं उनका बैलेंस ब्रॉट डाउन जो है वो बाय में होता है क्योंकि क्रेडिट बैलेंस होता है, और एसेट्स जो होती है उनका डेबिट बैलेंस होता है, इसलिए टू में होगा। अब ये कैश की एंट्री तो हो गई। अब बात आती है इस प्रीमियम फॉर Goodwill की फाइव थाउजेंड जो ये लेके आ रही है। अब आप सभी को पता होगा कि जो प्रीमियम फॉर Goodwill होता है ना, वो जब नया पार्टनर लेके आता है तो वो डिस्ट्रीब्यूट होता है आपके सैक्रिफाइसिंग रेशियो में। तो ऐसी सिचुएशन में आपको सैक्रिफाइस कैलकुलेट करना है। एक सिंपल सा रूल है जो आप सबको पता ही होगा, that is अगर ये वाली कंडीशन लगती है, देखिए यहाँ पे क्या है, क्वेश्चन में लिखा है कि कृतिका एडमिट हुई है वन फिफ्थ शेयर के लिए, लेकिन आगे आपको किसी न्यू रेशियो के बारे में नहीं बोला गया है, ये नहीं बताया गया कि किसी पार्टनर ने कितना शेयर कंट्रीब्यूट किया है, सेक्रीफाइस किया है। तो ऐसी सिचुएशन में जो ओल्ड रेशियो होता है ना, यही सेक्रीफाइस होता है। रही बात रेशियोज कैलकुलेट करने की, तो इस पर भी ऑलरेडी एक वीडियो है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप उसको देख के अपने रेशियोज वाले जो कॉन्सेप्ट है उनको भी अच्छे से क्लियर कर सकते हैं। तो बात कर लेते हैं यहाँ पे थ्री टू, तो यानी इस केस में थ्री टू ही जो है वो आपका सैक्रिफाइसिंग रेशियो बनेगा। अब इसका सिंपल सा मतलब है कि Goodwill का अगर डिस्ट्रीब्यूशन होता है तो हम यहाँ पे लिखेंगे बाय प्रीमियम अकाउंट, ठीक है, एंड डिस्ट्रीब्यूशन थ्री टू में हो रहा है तो it will be three thousand and two thousand, इस तरीके से। इसी तरीके से अगर आप देखें तो देखिए यहाँ पर और कोई एज सच तो चीज़ है नहीं, लेकिन हाँ डब्ल्यू सी आर के साथ ऐसा हुआ था कि ये जो लाइबिलिटी थी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ की थी और फंड आपके पास था सिक्सटीन का, तो भाई सिक्स तो वहाँ चले गए, लेकिन जो बचे टेन थे वो टेन अब डिस्ट्रीब्यूट होंगे पार्टनर्स में। तो आप यहाँ पे बाय साइड में देंगे और it will be by W C R account. अब टेन थे तो it will be six thousand and four thousand. ध्यान रहे कि पुराने बेनिफिट्स कभी भी नए पार्टनर को नहीं मिलते हैं, इसलिए कृतिका को इसमें कोई शेयर नहीं मिलेगा। सिमिलर वे में यहाँ पर हमने कैलकुलेट किया था ये प्रॉफिट रीवैल्यूएशन वाला, तो जो रीवैल्यूएशन वाला प्रॉफिट है ये भी यहाँ पर आएगा बाय साइड में, it will be by revaluation account, और हम इस अमाउंट को लिख देंगे। अमाउंट है टू सेवन थ्री ज़ीरो, तो it will be two seven three zero and eighteen twenty, eighteen ट्वेंटी। ठीक है, तो आपका ये वाला पोर्शन भी अब रिकॉर्ड हो गया। अब वापस से क्वेश्चन में एक बार फिर से चलते हैं। अनरिकॉर्डेड एसेट से हमारा कोई मतलब नहीं है, लेकिन हाँ ये जो प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ पे दिया हुआ है ये ज़रूर डिस्ट्रीब्यूट होगा टू साइड में, क्योंकि ये लॉस है इसीलिए। अब आपको ये चीज़ और ध्यान रखनी है, वो ये कि जब कभी भी आप कोई चीज़ रिकॉर्ड करेंगे पार्टनर्स कैपिटल में, तो पार्टनर्स कैपिटल की जो बाय साइड है यानी क्रेडिट साइड है, वहाँ पे वो सारी चीज़ें आती हैं जिनसे पार्टनर्स की कैपिटल बढ़ रही है, इंक्रीज हो रही है, या इन शॉर्ट जो पार्टनर को मिल रहा है। और टू में वो चीज़ें आती हैं जिनसे पार्टनर्स की कैपिटल क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, या जो चीज़ आप पार्टनर्स से लेते हैं। ठीक है, तो ये जो प्रॉफिट है वो तो आपने दे दिया, लेकिन ये जो डेबिट साइड वाला प्रॉफिट एंड लॉस था जो कि एक्चुअली लॉस है, उससे कैपिटल क्या होती है, रिड्यूस होती है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे to profit and loss account, और यहाँ पे कौन सी वैल्यूज़ आएंगी, यहाँ पर आएंगी ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड को डिस्ट्रीब्यूट करके थ्री टू में, क्योंकि ओल्ड रेशियो में होगा तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो ये हो गया फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एंड फाइव टू ज़ा टेन। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर हो जाएगा। इसके अलावा एज सच और कुछ नहीं है जो कि रिवैल्यूएशन के अंदर रिकॉर्ड हो। तो अब हम करेंगे क्या, मतलब सॉरी पार्टनर्स कैपिटल के अंदर रिकॉर्ड हो, तो अब हम करेंगे क्या, इसको करेंगे हम टोटल, और फिर हम यहाँ पे निकालेंगे नया बैलेंस सीडी, यानी कि जो आपका बैलेंस निकल के आएगा फाइनल वाला, that will be balance CD. तो उसको हमें कैलकुलेट करना है। तो again same procedure same rule, हम टोटल करेंगे, जो साइड ज़्यादा होगी obviously this is the greater side, तो हम इसको यहाँ लिखेंगे, और जो भी डिफरेंस आएगा it will be written as to balance CD. तो आप इसे बैलेंस सीडी के फॉर्म में यहाँ पे लिख देंगे। तो फाइनली टोटल करने के बाद और माइनस करने के बाद जो वैल्यूज़ आ रही हैं वो आ रही हैं, करण के कैपिटल अकाउंट का जो बैलेंस आ रहा है वो है thirty six thousand seven thirty, Amit का बैलेंस आ रहा है सेवनटीन एट ट्वेंटी, एंड कृतिका के केस में और कोई चेंज नहीं है, it will be twenty thousand rupees. अब ये सब कुछ करने के बाद नेक्स्ट स्टेप में आप बनाएंगे कैश अकाउंट। कैश अकाउंट बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजी है, सिंपल सा फंडा है। Again as usual this is the debit side, this is the credit side, format same है, पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर। अब क्योंकि ये एसेट है तो ऑब्वियसली डेबिट बैलेंस होगा, तो हम यहाँ लिखेंगे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। अब इस बैलेंस ब्रॉट डाउन में वो अमाउंट आती है जो कैश का बैलेंस बैलेंस शीट के अंदर दिया है। तो कैश का बैलेंस आप देख सकते हैं यहाँ पे जो बैलेंस शीट है इसमें दिया था फिफ्टीन हंड्रेड, तो आप यहाँ पे लिख देंगे फिफ्टीन हंड्रेड। फिर कैश में कहाँ कहाँ से रुपए आए वो रिकॉर्ड होंगे डेबिट साइड में, क्योंकि debit what comes in credit what goes out वाला रूल यहाँ पे फॉलो हो रहा है। इन शॉर्ट अगर कैश बढ़ेगा तो डेबिट साइड में रिकॉर्ड होगा और घटेगा तो बाय में रिकॉर्ड होगा, यानी क्रेडिट साइड में। तो यहाँ पर बात करी गई थी कि भाई जो कृतिका है ट्वेंटी थाउजेंड कैपिटल आ रही है, फाइव थाउजेंड गुडविल लेके आ रही है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे टू में टू Kritika's capital account. कितने रुपए लाई है? ट्वेंटी थाउजेंड कैपिटल लाई, ट्वेंटी थाउजेंड ये आ गया। सिमिलर वे में लिखा जाएगा to premium for goodwill five thousand rupees, तो यहाँ पर आ गया। टोटल कर लेते हैं क्योंकि और एज सच कोई ट्रांजैक्शन है नहीं। अगर कुछ पेमेंट हुई होती तो बाय साइड में रिकॉर्ड होती, लेकिन इस क्वेश्चन में एज सच कुछ था नहीं, तो ये हो गया twenty six thousand five hundred, twenty six five hundred. तो यहाँ लिखेंगे हम ट्वेंटी सिक्स फाइव हंड्रेड, इस साइड कुछ करने के लिए है नहीं, it will be twenty six thousand five hundred और ये हो जाएगा आपका बाय बैलेंस सी डी, यानी बैलेंस सी डी ये फाइनल वैल्यू हो गई। अब इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो है आपको बनानी है बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट अगेन बनाते वक्त करना क्या है, बैलेंस शीट का जो फॉर्मेट होता है सभी को पता होगा कि क्या होता है। इन केस अगर आपको नहीं पता तो आप इसे देख सकते हैं। This is the liability side, then again amount, this is asset side and again this is amount. Balance sheet के केस में कोई डेबिट या क्रेडिट नहीं होता, लेकिन लाइबिलिटीज़ और एसेट्स होती हैं, तो ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। और बैलेंस शीट की प्रॉपर्टी होती है दोनों साइड बैलेंस्ड होती है। आपको करना क्या है, सबसे पहली चीज़ क्वेश्चन में चलना है, क्वेश्चन में देखना है कौन कौन सी चीज़ों में चेंजेस यहाँ पर आए हैं। तो सीक्वेंस यही फॉलो करते हैं। देखिए सबसे पहले कैपिटल दी है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, तो हम भी यहाँ पे सबसे पहले कैपिटल ही लिखेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ लिख देते हैं कैपिटल अकाउंट्स एंड जो वैल्यूज़ हैं इनके नाम लिख लेते हैं, वो था करण, अमित एंड कृतिका। तो हम यहाँ पे लिखते हैं Karan and then Amit and Kritika. अब इनकी कैपिटल हम लाएंगे कहाँ से, उसके लिए हमें जाना पड़ेगा कैपिटल अकाउंट में। कैपिटल अकाउंट का बैलेंस आप देख सकते हैं, जो ये बैलेंस सीडी था यहाँ से आप पिक करेंगे वैल्यूज़, तो थर्टी सिक्स सेवन थर्टी, ठीक है, it will be thirty six seven thirty. Next का दैट इज़ सेवनटीन एट ट्वेंटी, तो it will be seventeen eight twenty and last में जो कृतिका उसकी तो ट्वेंटी थाउजेंड थी, तो ट्वेंटी थाउजेंड टोटल कर लेंगे, यहाँ पे इसको लिख देंगे। So it is seven four five five double zero. आगे चलते हैं, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड है, इसके साथ कुछ भी नहीं हुआ, कुछ कहा नहीं गया था, यह एज इट इज़ आ जाएगा, ठीक है। तो मैं इसको शॉर्ट में लिख देता हूँ ई पी एफ यानी एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड। कितना था ये, था टेन थाउजेंड, तो it will be ten thousand which is to be recorded over here. आगे चलते हैं नेक्स्ट में, वर्कर्स कॉम्पनसेशन फंड आप डिस्ट्रीब्यूट कर चुके हैं। देखिए सिक्स थाउजेंड तो आपने कॉम्पनसेशन पे करने में लगाया एंड बाकी का जो टेन थाउजेंड था वो आपने क्या किया, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो ऐसे सिचुएशन में जो क्लेम है, ठीक है, वो यहाँ दिखेगा, आप लिखेंगे क्लेम अगेंस्ट डब्ल्यू सी आर कितना था, 6000 का क्लेम है, तो 6000 आप यहाँ पे शो करेंगे। इसके अलावा सन्ड्री क्रेडिटर्स, तो क्रेडिटर्स के बारे में यहाँ पे कुछ भी नहीं बोला गया था, ठीक है, तो इसका मतलब क्रेडिटर्स में कोई चेंज नहीं आया, तो creditors will be recorded as it is. तो आप यहाँ लिखेंगे क्रेडिटर्स एंड 7500 जो लिखा हुआ है एज इट इज़ आप उसको यहाँ पे लिख देंगे, यानी जिन चीज़ों में चेंज नहीं आएगा उनको एज इट इज़ यहाँ पे लिखा जाएगा। अब आते हैं एसेट साइड में। एसेट साइड में सबसे पहले दी गई है प्लांट एंड मशीनरी, तो हम यहाँ पे लिखेंगे प्लांट एंड मशीनरी कितने की दी हुई है देख सकते हैं, दैट इज़ 18,000। इसके बारे में कुछ बोला भी नहीं गया है, तो आप यहाँ पे इसको एज इट इज़ 18,000 पे रिकॉर्ड कर देंगे। सिमिलर वे में फर्नीचर, अब फर्नीचर के लिए एक चीज़ बोली गई थी कि अनरिकॉर्डेड फर्नीचर भी है 5,000 का, इसका मतलब फर्नीचर पहले से हमारे पास 40 का था और अनरिकॉर्डेड, अनरिकॉर्डेड का मतलब जो रिकॉर्ड नहीं था, तो आपको बाद में पता चला कि भाई 5,000 का फर्नीचर तो फर्म में और है, इसका मतलब फर्नीचर आपका बढ़ गया, तो यानी ये हो गया 45,000। अब तो आप यहाँ लिखेंगे फर्नीचर और ये हो जाएगा अब 45,000। कैसे, 40,000 पुराना प्लस 5,000 नया। आगे चलते हैं, पी एन एल डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है, ये आएगा नहीं। सन्ड्री डेटर्स आएंगे तो हम यहाँ लिखेंगे सन्ड्री डेटर्स, ठीक है, अंदर लिख लीजिए पहले जो इसकी ओरिजिनल वैल्यू थी दैट इज़ 9,000, तो आप यहाँ लिखेंगे 9,000 अंदर। फिर आप यहाँ पे लिखेंगे लेस जो आपका प्रोविज़न था, provision for bad and doubtful debts कितना निकला था, 450 निकला था, तो 450 आप यहाँ पे इसमें से लेस कर देंगे, तो ये हो गया आपका 8550, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट आगे चलते हैं, कैश इन हैंड दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे कैश, और हमने यहाँ पे कैलकुलेशन करी थी कैश अकाउंट की, ये आया था 26,500 फाइनल बैलेंस, तो इट विल बी 26,500। इसके अलावा कुछ और अगर आप देखें तो यहाँ पे सच कुछ भी नहीं दिया है, और यहाँ के सारे एडजस्टमेंट्स भी ऑलरेडी आप कर चुके हैं, तो इसका मतलब है कि ये फाइनली यहाँ पे कंप्लीट है। बस अब हमें करना क्या है, हमें करना है टोटल इसको और टैली करना है कि क्या दोनों साइड मैच हुई या नहीं हुई, यानी दोनों साइड बैलेंस होनी चाहिए, सेम टोटल आना चाहिए। अगर आया तो इट मीन्स कि आपने सही किया है, नहीं आया तो इट मीन्स कहीं ना कहीं आपने कुछ गड़बड़ करी है। सो फाइनली इसको टोटल करने पे दोनों साइड बैलेंस हो रही है और आंसर आ रहा है 98050। सो इस तरीके से आप क्वेश्चन जो है वो सॉल्व करेंगे। सो ये था आज का वीडियो। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और साथ ही साथ कमेंट करके हमें बताइएगा कि किस टॉपिक पे आप वीडियो देखना चाहते हैं। Thanks for watching the video.